हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। तो कैसी चल रही है आपकी प्रिपरेशन? हाँ बहुत ही बढ़िया, बिंदास तरीके से चल रही है अपनी जर्नी। एडवांस मैथ में Trigonometry पढ़ रहे थे, बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं आप। और जिसमें हमने प्रीवियस ईयर क्लास में स्टार्ट किया था नया कंसेप्ट नई दिन नई शुरुआत से ना। चलिए, क्या किया था स्टार्ट? QUADRANT, चतुर्थांश। और बहुत ही लाजवाब बिंदास तरीके से हमने विथ प्रूफ के माध्यम से समझा था कि जो अपने ये फोर QUADRANT होते हैं चतुर्थांश, इसमें कौन सी वैल्यू रेशियो अपने सिक्स होते हैं ना, तो कौन कौन से रेशियो हाँ किस QUADRANT में पॉजिटिव होते हैं, किस QUADRANT में निगेटिव होते हैं, इनका कंक्लूजन भी समझा था कि पॉजिटिव क्यों होते हैं और निगेटिव होते हैं तो क्यों निगेटिव होते हैं, है ना। तो बहुत ही धैर्यपूर्वक विथ प्रूफ के साथ हमने आपको समझाया था। तो आपको प्रीवियस ईयर क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है देखना, तो आप स्किप मत करिएगा। बहुत ही बिंदास लफ्ज़ों में सीखा था ना QUADRANT concept. इसमें हमने QUADRANT concept में हाँ ये कोऑर्डिनेट एक्सिस बनाया था, जिसमें हमने समझा था किस साइड प्लस की वैल्यू होती है, कहाँ पे माइनस की वैल्यू होती है, आपको बताया गया था। इसके बाद हमने सभी का रेंज भी देखी थी, कौन से QUADRANT में कौन रेशियो पॉजिटिव होता है, कौन सा माइनस होता है, ये भी देखा था। इसके बाद इंडिविजुअल, हाँ उससे पहले हमने आपको कॉम्प्लीमेंट्री का कंसेप्ट भी बताया था कि ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कब बदलेंगे। यदि 90 का ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाएँगे। हाँ ये याद रखना कि QUADRANT concept पे आप कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज करना, रेसिप्रोकल पे मत चेंज करना, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा। QUADRANT concept पे आपका कॉम्प्लीमेंट्री का धर्रा चलता है, करेक्ट। चलिए इसके बाद सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी था, अगर 90 का इवन मल्टीपल हुआ तो रेशियोस नो चेंज, जैसा है वैसा का वैसा एज इट इज। इसके बाद इंडिविजुअल हर एक कंसेप्ट समझा था, हर एक QUADRANT को विथ प्रूफ के साथ, ट्रिपलेट का भी यूज किया था। इसके माध्यम से ट्रिपलेट यूज करने से हमको ये पता था कि कौन से रेशियोज इसमें पॉजिटिव होगा, कौन सा निगेटिव। और 90 का ऑड और इवन मल्टीपल का आपको कंसेप्ट समझाया था, जो कि QUADRANT का रामबाण थे, करेक्ट। इसके बाद हमने सभी QUADRANT के बारे में भरपूर मात्रा में जानकारी ली थी, हाँ बेसिक टू एडवांस, और QUADRANT concept बहुत ही अच्छे तरीके से हम समझ चुके हैं, इससे फ्रेंडशिप हो गई है, फैमिलियर हो चुके हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिया था, करेक्ट। चलिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, बढ़ते हैं अपनी जर्नी को और आगे लेके। हाँ चलिए।
देखिए पहला क्वेश्चन आपसे क्या दिया गया है। हाँ, पहला क्वेश्चन मेरे भाई आपको दिया गया है sine minus A is equal to कौन से वैल्यू होगी, और आया किसमें क्वेश्चन आपका, देखिए S S C C H S L, हाँ सी एच एस एल में आया, बहुत ही रिलेवेंट क्वेश्चन है 2022 का। हाँ तो चलिए इसको किस माध्यम से आप करेंगे। देखो इसका मीन क्या हुआ, हाँ इसका मीन क्या हुआ, लिखा है आपके क्वेश्चन में गिवन है साइन माइनस थीटा, हाँ मतलब ए, इसके इक्वल में क्या होगा। तो बहुत ही अच्छे तरीके से इसको मैंने बताया था, फोर्थ QUADRANT की ये बात हो रही है ऐसे ना। देखिए इसका मीन क्या होता था, ये होता था कि ना ऐसे कि साइन साइन और देखो 360 degree minus A is equal to, आपको भी फाइंड करना है, इसको आप छोड़िए। अभी मैंने क्या कहा 360 डिग्री मतलब कि आपने 0 डिग्री से स्टार्ट चलना शुरू किया था, प्रारंभ किया था और पूरा घूम के पूरा सर्कल आपने कंप्लीट कर लिया, 360 डिग्री आपने पूरा कंप्लीट कर लिया। तो 360 को हम ऐसा भी तो कह सकते हैं कि यहाँ से स्टार्ट किए थे और फिर वहीं पे आ गए, तो 0 डिग्री कह सकते हैं ना। 360 इन दिस इनका मतलब हुआ कहने का मेरे भाई कि आपने पूरा गोला घूम लिया, तो इसकी वैल्यू क्या होगी 0। तो sine sine zero minus A, तो हाँ तो ये क्या हो गया साइन माइनस ए। बात समझ में आई ना, बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट के साथ। चलिए तो अब आप सॉल्व कर सकते हैं ना इसको बहुत ही बेहतरीन लफ्जों में। देखिए क्या है आपका sine, sine minus A equal में क्या वैल्यू आएगी। तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, तो मेरे भाई आपकी देखिए ये आपका फर्स्ट QUADRANT है, ये आपका सेकंड QUADRANT है, ये आपका थर्ड QUADRANT है और ये आपका फोर्थ QUADRANT है। हाँ फर्स्ट QUADRANT में आपका all positive, all positive, second QUADRANT में आपका साइन, हाँ और cosec theta positive, correct. Third QUADRANT में आपका टेन थीटा और cot theta positive, fourth QUADRANT में आपका कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव ओनली। हाँ ये आपके पॉजिटिव थे, इसमें आपके सारे पॉजिटिव फर्स्ट QUADRANT में, सेकंड QUADRANT में साइन थीटा और कॉस, साइन और cosec theta positive, third QUADRANT में आपका टेन थीटा और cot theta positive only, only, हाँ ओनली, इसमें ओनली आपका कॉस थीटा और सेक थीटा पॉजिटिव। फिर से आपको रिकॉल करा दिया, याद है ना, बहुत ही बेहतरीन। तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, तो आप देखेंगे ये तो बात हो रही है अपने फोर्थ QUADRANT की, और फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस और साइन पॉजिटिव होता है, बाकी तो सारे निगेटिव होते हैं। तो मैंने क्वेश्चन सॉल्व करने के आपके दो मेथड बताते हैं। सबसे पहले ये देखिए कि QUADRANT कौन सा है। मैंने क्या कहा, हाँ सबसे पहले तो ये देखिए कि QUADRANT कौन सा है, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा, करेक्ट। तो QUADRANT कौन सा है आपका, फोर्थ QUADRANT, और फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस और सेक पॉजिटिव होता है, बाकी आपके सारे निगेटिव। तो देखिए निगेटिव, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद देखिए कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है। 90 का अगर ऑड मल्टीपल हुआ तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होगा, अगर 90 का इवन मल्टीपल हुआ तो नो चेंज। तो देखिए 360, 360 आपका क्या है, 90 का, हाँ 90 का इवन मल्टीपल हुआ ना, तो इवन मल्टीपल पे नो चेंज, तो क्या आ जाएगा आपका माइनस का साइन ए, ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ में आना मेरे भाई। चलिए ऑप्शन नंबर आपका minus sine A, option number C जो आपका करेक्ट है। समझ में आया ना, बहुत ही अच्छा, हाँ बिंदास क्वेश्चन था। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और टू नंबर देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है। टू नंबर क्वेश्चन आपका दिया गया tan ninety minus theta is equal to two upon root three, then the value of two root three tan theta plus one की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। इससे पहले तो अपने कुछ वैल्यू तो निकाल लेना। हाँ चलिए थीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। दिया गया है आपको, गिवन है 90 माइनस थीटा, हाँ tan ninety minus theta, tan ninety minus theta is equal to दिया गया आपको two upon root three, two upon root three. तो आप जानते हैं ना, देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, आपकी QUADRANT नंबर फर्स्ट की बात हो रही है। हाँ और फर्स्ट QUADRANT में आपके ऑल पॉजिटिव, तो देखिए क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव रहेगा। हाँ इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन मल्टीपल है, तो मेरे भाई 90 का ये ऑड मल्टीपल है, तो ऑड मल्टीपल में ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा प्लस का, हाँ प्लस का 10, 10 किसमें अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होता है, हाँ कॉट में, तो cot theta is equal to two upon root three, correct. चलिए ये प्लस का कॉट थीटा निकला, ठीक है, तो प्लस लिखिए या ना लिखिए, फिलहाल लिखा है आपका। इसके बाद फाइंड क्या करना है, फाइंड आपको करना है root two root three tan theta plus one. हाँ फाइंड करना है आपको two root three tan theta, हाँ प्लस प्लस वन, ये आपको फाइंड करना है। वैल्यू रखिए, आंसर आ जाएगा आपका। देखिए कॉट थीटा का रेसिप्रोकल होता है ना टेन थीटा, करेक्ट, तो यहाँ से अपनी देखिए वैल्यू निकल आएगी ना। इसको अगर ओवरलैप करके मतलब अलट पलट दें, मतलब क्या मेरे भाई पलट दे, रूट थ्री ऊपर हो जाए और टू नीचे हो जाती है, टेन थीटा की वैल्यू निकल आई ना, बहुत ही बेहतरीन।
कंफ्यूजन किसी को नहीं होनी चाहिए। चलिए देखिए, बस आपको वैल्यू पुट कर देना है, टू रूट थ्री आपका as it is into tan theta की वैल्यू आपने निकाली ना मेरे भाई, कितनी है? हाँ ये आपका टेन थीटा इक्वल में लिखिए आपका ये हो जाएगा टेन थीटा, क्योंकि ये आपकी वैल्यू निकली ना टेन थीटा। हाँ कितना है आपका root three, root three by two plus one. अब आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं ना, बहुत ही प्यारे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए देखिए यहाँ से टू से आपका टू कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या आपका रूट थ्री और रूट थ्री, और रूट थ्री का रूट थ्री से मल्टीप्लाई होगा, क्या हो जाएगा आधा आधा मिलके एक हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा three plus one is equal to four, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा मैच कर रहा है, जो कि आपका पहला ही है। S S C C H S L का क्वेश्चन आपने देखे कितने हाँ बिंदास आंखों से देख के, प्यार भरी नजरों से देख के सॉल्व किया, बहुत ही बढ़िया। चलते हैं ना नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, what is the simplified value of cos. देखिए ढंग से पढ़ना क्वेश्चन, क्योंकि जल्दीबाजी में पढ़ने में कुछ आपके डिजिट भी छूट छूट सकते हैं, सैम्बल भी छूट सकता है, और इतनी सी मिस्टेक होने पे आपका सारा का सारा क्वेश्चन की आपने जितनी भी मेहनत की थी सारी व्यर्थ चली जाएगी। तो क्वेश्चन को आप धीमी गति से धैर्यपूर्वक सबसे पहले तो पढ़िएगा। करेक्ट दिया गया आपको कॉस स्क्वायर 90 माइनस थीटा, हाँ माइनस, इसके बाद आपको ये दिया गया है ना, ब्रैकेट में क्या है आपका cos 90 minus theta into cos theta upon cot theta. इसको करना है आपको फाइंड, एक बार फिर से नोट डाउन कर लेना, बहुत जरूरी है। चलिए हाँ क्या है आपका कॉस स्क्वायर 90 माइनस थीटा, या आप वहीं से सीधा, अब तो इतनी प्रिपेयर हो गए हैं ना, तो यहीं से आप डायरेक्ट वैल्यू निकाल लीजिए ना, स्टेप स्किप करने की भाई कोशिश करिए आप। चलिए कॉस स्क्वायर, हाँ जब देखिए ये बात याद रखना, जब आपका स्क्वायर हो, ठीक है, तो माइनस प्लस का आपको ध्यान नहीं देना है, करेक्ट। जैसे कि देखो यहाँ पे अगर ऐसे होता, देखो इसको समझा रहे हैं अच्छे से समझना। देखिए क्या है, एक आपका लिखा है कॉस 90 माइनस थीटा, करेक्ट। उसके बाद सेकंड सिचुएशन आपको जो कि इसमें है क्या है, cos square 90 minus theta, correct. देखो इसकी वैल्यू क्या आएगी, सबसे पहले सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, ये देखिए QUADRANT कौन सा, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। तो ये मेरे भाई फर्स्ट QUADRANT है और फर्स्ट QUADRANT पे आपके सारे पॉजिटिव होते हैं। सेकंड बात आपको क्या याद रखनी है कि ये 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो ये 90 का इवन मल्टीपल है और इवन मल्टीपल पे रेशियोज अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट हो जाते हैं, मतलब चेंज हो जाते हैं, बदल जाते हैं। तो कॉस किस में चेंज हो जाएगा, साइन थीटा में।
करेक्ट। और मेरे भाई जब आपका ये रेशियोस में स्क्वायर हो, क्या रेशियोस में जब स्क्वायर हो तब आपको ये आपका बहुत ही आरामदायक हो जाता है क्या कि माइनस और प्लस का आपको ध्यान नहीं देना है। जब आपके स्क्वायर में हो तब माइनस और प्लस पे आपको ध्यान नहीं देना है, क्योंकि मेरे भाई प्लस का स्क्वायर करोगे तो वैल्यू प्लस की ही आएगी, हाँ, और माइनस का स्क्वायर करोगे तो वैल्यू प्लस की ही तो आनी है। तो स्क्वायर में एक बात आपकी और आरामदायक हो जाती है कि आपको माइनस और प्लस का फंडा याद नहीं रखना है, केवल देखिए QUADRANT कौन सा है, करेक्ट। इससे आपका, हाँ QUADRANT क्या पहले देखते हैं ना QUADRANT कौन सा, इससे माइनस प्लस का याद रखता आता था ना। चलिए तो आपको स्क्वायर में माइनस और प्लस का रोल नहीं देना। इसके बाद ये देखिए कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होगा या नहीं, केवल इतना ध्यान रखना है। चलिए देखिए तो क्या हो जाएगा, cos square 90 minus theta. तो देखिए स्क्वायर लगा है तो माइनस प्लस का फंडा ही आपको यूज नहीं करना है, करेक्ट, क्योंकि माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस ही तो आएगी वैल्यू। चलो तो क्या है कॉस, इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है इवन, ये आपका 90 का इवन मल्टीपल है, तो कॉस किसमें चेंज हो जाएगा अपने साइन, हाँ साइन स्क्वायर कॉम्प्लीमेंट्री में, साइन स्क्वायर थीटा, हाँ इसके बाद माइनस, माइनस देखिए इसमें आप ब्रैकेट में क्या दिया गया आपको, ब्रैकेट में है आपका कॉस 90 माइनस थीटा, हाँ कॉस 90 माइनस थीटा। तो देखिए यहाँ पे आपके फर्स्ट QUADRANT की बात हो रही है तो फर्स्ट QUADRANT में आपके सारे रेशियोज पॉजिटिव होते हैं। इसके बाद देखिए ये आ-, आपका 90 का ऑड मल्टीपल है तो ये चेंज हो जाएगा ना अपने कॉम्प्लीमेंट्री में, तो हो जाएगा साइन थीटा इंटू, इंटू है आपका कॉस थीटा अपॉन है आपका कॉट थीटा। इतनी बात समझ में आई ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए आगे करते हैं इसको सॉल्व। साइन स्क्वायर आपका एज इट इज रह जाएगा, साइन स्क्वायर आपका एज इट इज। इसके बाद अंदर देखिए साइन थीटा, हाँ sine theta into cos theta, और नीचे देखिए नीचे ये कॉस कॉट क्या होता है, कॉट आपका होता है cos theta upon sine theta. और ये बात बच्चा बच्चा जानता है, साइन स्क्वायर ये साइन थीटा जो है आपका ओवरलैप कर जाएगा और यहाँ पे पहुंच जाएगा ना। तो चलिए यहाँ से आपका कॉस थीटा और साइन आपका ओवरलैप करके यहाँ पहुंच गया, हाँ साइन, साइन थीटा, करेक्ट। इसके बाद देखिए कुछ आपका कट हो रहा है, देखिए कुछ कट रहा है, देखो कॉस से कॉस आपका कट हो गया। इसके बाद आपका क्या बचा यहाँ से, यहाँ से आपका बचा sine square theta as it is, हाँ इसके बाद भाई मेरे बीच में माइनस है अपना छूट रहा है, माइनस मत छोड़िए। चलिए माइनस को साथ में लेके चलना है, ये माइनस समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद देखिए माइनस माइनस आपका साइन इंटू साइन क्या हो जाएगा? साइन स्क्वायर थीटा, करेक्ट। तो देखिए एक वैल्यू प्लस की, एक वैल्यू माइनस की, हाँ तो क्या आ जाएगी वैल्यू आपकी? ज़ीरो। आंसर नंबर आपका ज़ीरो कौन सा है, वही आपका करेक्ट है। हाँ सी नंबर आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये भी सी एच एस एल का क्वेश्चन था, बिंदास लफ्जों में आपने किया सॉल्व। देखिए फोर्थ नंबर देखिए क्वेश्चन आप सॉल्व करने का थोड़ा आपको एक मिनट का टाइम दे रहे हैं, सॉल्व करिए, बताइए क्या आएगा। हाँ बहुत ही बिंदास लाजवाब क्वेश्चन है, पढ़िए पहले क्वेश्चन क्या लिखा है, पढ़िए। क्वेश्चन लिखा है मेरे भाई, sine 90 minus theta into cos 90 minus theta into cot 90 minus theta upon cos square theta minus one, cos square theta minus one. चलिए करते हैं इसको सॉल्व। देखिए sine 90 minus theta, first quadrant की बात हो रही है ना, तो सारे वैल्यू पॉजिटिव होंगे। इसके बाद 90 का और मल्टीपल है तो क्या हो जाएगा आपका, डायरेक्ट अप कर रहे हैं, तो हो जाएगा आपका कॉस थीटा, क्योंकि ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो गया, हाँ कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो गया, कॉस थीटा इंटू इंटू आप देखिए कॉस 90 माइनस थीटा, ये भी अपने हाँ कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा तो हो जाएगा आपका साइन थीटा, हाँ साइन थीटा इंटू ये भी अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा tan tan theta upon upon नीचे क्या है आपका cos square theta minus one. यहाँ पे आप देखिए मैंने आपको आइडेंटिटी लिखाई थी क्या, हाँ क्या लिखाई थी, आइडेंटिटी लिखाई थी, आपको याद होगी, sine square theta plus cos square theta is equal to one लिखवाई थी ना। तो देखिए यहाँ से आप देखिए इस वैल्यू को निकालने की कोशिश कीजिए तो क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर आपका एज इट इज हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस की वैल्यू इधर है वन तो इधर आएगी तो क्या हो जाएगी, लेफ्ट हैंड साइड में आने के बाद माइनस इज इक्वल टू, ये इधर प्लस की वैल्यू लेफ्ट हैंड साइड में इधर जाएगी तो माइनस की वैल्यू हो जाएगी ना साइन स्क्वायर थीटा। तो हम ये कह सकते हैं, हाँ हम ये कह सकते हैं कि क्या cos square theta minus one is equal to किसके इक्वल में होगा, minus sine square theta, minus sine square theta है ना। तो इसकी जगह पे हम क्या रखेंगे, हाँ कॉस स्क्वायर माइनस वन की जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस का sine square theta, correct as intended, बहुत ही बेहतरीन। और देखिए चलो एक स्टेप लिखने के बाद आपका कर रहे हैं वरना स्किप हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा आपका, Cos theta into sine theta into tan आपका क्या होता है? टेन होता है आपका साइन थीटा, हाँ, अपॉन अपॉन कॉस थीटा नीचे आ जाएगा, cos theta into sine square theta आपका माइनस का पहले से था ही, हाँ, ये आपका माइनस का साइन स्क्वायर था ही इंटू कॉस थीटा। यहाँ से देखिए आपका कुछ मिस हो रहा है, हो रहा है तो कट करिए। देखिए हाँ, देखो कॉस से कॉस आपका चला गया, इसके बाद साइन साइन क्या हो जाएगा, देखो साइन इंटू साइन क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा, करेक्ट। ये आपका गया, बचा क्या आपका वन अपॉन वन जो कि माइनस की वैल्यू है, वन अपॉन वन। तो आ, आ, डायरेक्ट आपका आंसर, करेक्ट आंसर आपका क्या आया, माइनस का वन ही तो आएगा। कई बच्चे यहाँ पे ये प्रॉब्लम कर देते हैं अपने आप में कि वन अपॉन वन को काटेंगे तो वो बोल देंगे आंसर आया आपका जीरो, जो कि वो गलत दिशा में जा रहे होते हैं। ऐसा नहीं होता भाई, हाँ ये क्या होता है वन, करेक्ट। चलिए तो आंसर नंबर आपका माइनस का वन आया, जो कि आपका सी नंबर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। हाँ ग्रुप डी में आया था। चलिए आप कितनी हवा में क्वेश्चनों को उड़ा रहे हैं ना। चलिए बस प्यार भरी नज़रों से केवल क्वेश्चन को देखना है, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। इसके बाद हम आपके साथ, आप मेरे साथ, दोनों भाई मिलके बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे ऊपर जाएंगे। चलिए हाँ ये देखिए अपने आप में बहुत ही बिंदास क्वेश्चन बन जाता है, फाइव नंबर। यह ये एक्सप्रेशन है आपको, ठीक है, ये आपके एक्सप्रेशन है, क्या है, कॉट पचासी डिग्री प्लस कॉस पचहत्तर डिग्री। SSC CGL में पूछा गया क्वेश्चन है, करेक्ट। इसका ऑप्शन बताएं हम क्या होगा, जितने स्पीड में मैं बता रहा हूँ, हाँ थोड़े समझाने के बाद आप भी ऐसे आंसरों के इतनी स्पीड में आंसर देंगे। देखिए तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो आपका करेक्ट है। देखिए कैसे बताते हैं, अगर किसी भी रेशियो को अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कन्वर्ट करने की बात हो तो क्या होगा, समझते हैं। जैसे मैंने कहा साइन साइन, नेक्स्ट पेज में चलते हैं। चलिए मैंने क्या कहा मेरे भाई, मैंने ये कहा कि आप चेंज कीजिए साइन, साइन टेन डिग्री को का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए क्या होगा। हाँ क्या कंसेप्ट पढ़ रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री। हेडिंग भी डाल लीजिए ताकि पता भी तो रहे किसके, कौन किसके कॉम्प्लीमेंट्री में होगा, कौन किसके कॉम्प्लीमेंट्री में होगा। फंडा बताने जा रहे हैं आपके। हाँ कॉम्प्ली इसकी मीनिंग हो, हिंदी मीनिंग होती है, दो नाम से जानते हैं, पूरक और कोटिपूरक। लिख देना। चलिए एक तो पूरक नाम से भी जानते हैं इसको, हाँ, और सेकंड आपको कोटिपूरम नाम से भी इसको पुकारते हैं।
बात समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। मैंने क्या कहा? मैंने कहा कि आप साइन साइन टेन डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए और साइन ट्वेंटी डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, साइन पचहत्तर डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, साइन पंद्रह साइन सत्तर डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, साइन साइन पाँच डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए बताइए। देखिए, किसी भी रेशियो को कॉम्प्लीमेंट्री बताना हो तो कैसे? कुछ नहीं भाई, हाँ 90 से माइनस करते हैं, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री अपने किसमें चेंज होते हैं? देखिए आपका जो कॉम्प्लीमेंट्री का फंडा होता है, साइन थीटा अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होता है? कॉस थीटा में, करेक्ट, ये आपको पढ़ा चुके हैं। और सेक थीटा अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? कॉसेक थीटा में। और टेन थीटा अपने कॉम्प्लीमेंट्री में किसमें कन्वर्ट होगा? कॉट थीटा में, जो कि आपको बहुत ही विद प्रूफ के साथ आपको बताया था मैंने। हाँ चलिए, तो देखिए साइन का टेन डिग्री कॉम्प्लीमेंट्री में रेशियो क्या आएगा बताइए। तो कुछ नहीं, नब्बे से माइनस करो, उसके बाद अपने कॉम्प्लीमेंट्री में इसको कन्वर्ट कर दो, करेक्ट। तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका कॉस नब्बे से टेन गया तो क्या आ जाएगा अस्सी डिग्री। साइन टेन डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हुआ तो क्या हो गया, कॉस अस्सी डिग्री, करेक्ट। आज आप, आप, आप सबकी इंडिविजुअल वैल्यू बता सकते हैं आप। तो क्या देखिए साइन का ट्वेंटी डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री में किसमें चेंज होगा, तो कॉस के सत्तर डिग्री में, हाँ कॉस सत्तर डिग्री में। इसके बाद साइन का पचहत्तर डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होगा, तो ये हो जाएगा कॉस, हाँ कॉस पंद्रह डिग्री में, है ना भाई। चलिए समझ पा रहे हैं ना किस आ, माध्यम से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। साइन सत्तर डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, कॉस ट्वेंटी डिग्री। समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद साइन पाँच डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, तो हो जाएगा कॉस, कॉस पचासी डिग्री, कॉस पचासी डिग्री। हाँ ऐसे ही, ऐसे ही अगर मैंने आपको यहाँ पे दे दिया, अभी आपने साइन को कन्वर्ट किया कॉस में, अब मैंने कुछ वैल्यू दे दी कि हमने ब-, आप बताइए कि कॉस का टेन डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होगा, कॉस का पंद्रह डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होगा, कॉस पचहत्तर डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, कॉस, हाँ कॉस तीन डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, हाँ कॉस वन डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, बताइए क्या होगा। तो मेरे भाई कुछ नहीं करना, बस 90 से आपको माइनस कर देना है एंगल को, और ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज होते हैं कौन किसमें, बहुत ही अच्छे तरीके से आप पहचान चुके हैं, जान चुके हैं। तो टेन, हाँ ये क्या हो जाए कॉस टेन डिग्री, तो ये क्या किस अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कैसे चेंज होगा, साइन। हाँ कलर चेंज कीजिए, साइन और टेन डिग्री को 90 से माइनस करें कितना आ जाएगा आपका 80 डिग्री, करेक्ट। इसके बाद कॉस 15 डिग्री अपने कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होगा, साइन साइन 75 डिग्री। समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद कॉस 75 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, साइन 15 डिग्री, करेक्ट। और बताइए कॉस 3 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, तो ये हो जाएगा आपका साइन साइन और कुछ नहीं 90 में से आपको 3 लेस करना है, हाँ सब्ट्रैक्ट करना है, तो कितना आ जाएगा आपका 87, हाँ 87 डिग्री। समझ पा रहे हैं ना? हाँ कॉस का 1 डिग्री, तो कुछ नहीं 90 से ही कॉस का 1 डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, तो क्या हो जाएगा आपका साइन साइन 89 डिग्री। समझ पाए ना कौन किसके कॉम्प्लीमेंट्री में डिग्री के साथ कैसे कन्वर्ट होता है। बहुत ही बेहतरीन लाजवाब मेथड के हिसाब से आपने समझा ट्रिक के माध्यम से। अब आपको भूलना नहीं है मेरे भाई। चलिए हाँ तो वही आपको बता रहे थे ऐसे, तो आप डायरेक्ट आप बता सकते हैं ना, देखो कैसे, इसको पहले बेसिक से बता दें, हाँ? फिर उसके बाद जो आपने पढ़ा एक ही बार में आप जैसे आंसर दिया था मैंने, यही आप वही टिक करेंगे। देखिए कॉट, हाँ कॉट पचासी डिग्री प्लस कॉस पचहत्तर डिग्री का अपने कॉम्प्लीमेंट्री में कैसे चेंज करेंगे, तो देखिए कुछ नहीं, आप देखिए ये कॉट पचासी डिग्री पे कॉम्प्लीमेंट्री किसमें चेंज होगा, टेन, और टेन एंगल नाइन्टी से घटा दो तो कितना हो जाएगा, टेन फाइव डिग्री प्लस ये अपना साइन पंद्रह डिग्री। समझ पाए? देखिए कितने रफ्तार में आपने आंसर दिया, ऑप्शन नंबर सी जो कि आपका करेक्ट है। और बेसिक से कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए भाई बेसिक से भी आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए मेथड नंबर टू कैसे सॉल्व करेंगे इसको। देखिए ये आपका कॉट, हालांकि आंसर तो आपका ये हो चुका है पहले, हाँ चलिए फिर से हम मेथड नंबर टू से जा रहे हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा आपका ये कॉट, और देखिए 90 माइनस फाइव तभी तो पचासी होगा, बहुत ही बेहतरीन, प्लस है तो प्लस लगा दिया, कॉस, कॉस 90 माइनस पंद्रह, करेक्ट। तो देखिए यहाँ से किस QUADRANT की बात हो रही, फर्स्ट QUADRANT, और फर्स्ट QUADRANT पे आपके सारे रेशियोज पॉजिटिव होते हैं ना। चलिए तो ना, फिर देखिए 90 का और मल्टीपल या इवन, दो ही बातों का तो ध्यान देना है। मैंने क्या बताया, ये देखिए किस QUADRANT की बात हो रही, इससे आपको माइनस या प्लस का पता चलेगा। सेकंड बात आपको क्या बताई, हाँ 90 का ऑड मल्टीपल या इवन, ऑड पे अपने रेशियो अपने कॉम्प्लीमेंट्री भी चेंज हो गए, इवन पे नो चेंज। तो देखिए ये आपका 90 का ऑड मल्टीपल है, हाँ तो किसमें चेंज हो जाएगा आपका 10 पाँच डिग्री, करेक्ट? प्लस ये भी अपना 90 का ऑड मल्टीपल है, फ़र्स्ट QUADRANT की बात हो रही तो सारे पॉजिटिव, उसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल होने की वजह से कॉस अपना साइन 15 डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए बेसिक से आप भाई ऐसे कर सकते हैं, आपको मैंने दोनों मेथड बता दिए जो आपको सुटेबल लगे। हाँ, हालाँकि यही आपको अच्छा लगेगा क्योंकि जल्दी और कम टाइम में आप सॉल्व कर पा रहे हैं। फंडा समझना चाहिए भाई। इसके बाद एग्जामिनर किसी भी रूप में आपको आंसर, आ, आंसर पूछना चाहे, क्वेश्चन कैसी भी लैंग्वेज आपको चेंज कर दे, हाँ आप कंसेप्ट क्लियर कीजिए, उसके बाद अपने ऊपर इतना विश्वास रखिए कि हाँ हम क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और कर सकते हैं। बस मैथ रटना नहीं है, हाँ मैथ के कंसेप्ट को अच्छे से आप सॉल्व करिए, समझिए, समझ के सॉल्व करिए। सिक्स नंबर देखिए आपसे क्या कह रहा है। Six number S S C C H S L में पूछा गया है। दिया गया आपको, देखिए दिया गया आपको ten, ten pi plus theta, और पाई का मतलब पता है मेरे भाई क्या होता है? पाई का मतलब इज इक्वल टू, पाई का मतलब इज इक्वल टू 180 डिग्री की बात हो रही है। हाँ, डिग्री के अगर माध्यम से समझा जाए तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है। हाँ, ये आपका फर्स्ट QUADRANT, हाँ फर्स्ट QUADRANT में आपके साइन ऑल पॉजिटिव, करेक्ट, इसमें आपका साइन पॉजिटिव, इसमें आपका टेन पॉजिटिव, इसमें आपका कॉस पॉजिटिव। तो देखिए किस QUADRANT की बात हो रही है, 180 प्लस थीटा, इसके इसको कैसे कन्वर्ट, ऐसे लिखा गया देखो टेन, हाँ 180 प्लस थीटा, करेक्ट। तो ये किसमें होता है, 180 से 270 डिग्री की रेंज होती है इसमें, बहुत ही बेहतरीन, करेक्ट। चलिए तो देखिए टेन, हाँ टेन, जो कि टेन अपने ही घर में है तो टेन अपने घर का राजा है, तो वैल्यू प्लस की आएगी, करेक्ट। इसके बाद देखिए 90 का और मल्टीपल है इवन, तो 180 जो है अपना 90 का इवन मल्टीपल है, और इवन मल्टीपल पे वैल्यू नो चेंज, तो क्या हो जाएगा आपका टेन, क्या हो जाएगा आपका टेन थीटा, जो कि आपका करेक्ट आंसर, आंसर नंबर आपका डी, जो कि 100% राइट है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए आपका सेवन नंबर क्या कह रहा है, the value of sine square two pi by three plus cos square five pi by six minus tan square three pi by four. अब आपको समझाने जा रहे हैं बहुत ही तरीके से कि पाई अपॉन थ्री की वैल्यू आपको याद रखनी है, पाई अपॉन सिक्स की वैल्यू क्या होगी, पाई अपॉन फोर की वैल्यू क्या होगी, पाई की वैल्यू क्या होगी, हाँ पाई की वैल्यू क्या होगी, पाई अपॉन फाइव की वैल्यू सब क्या होगी, सब आपको बता दे, टू द पॉइंट आपको याद रखनी है। नेक्स्ट स्लाइड में आपको बता दे, इसके बाद इससे आपको डरना नहीं है।
चलो, हर एक प्रूफ आपको बताएंगे, जहां पर जिस पॉइंट की ज़रूरत होगी हम आपका बेसिक बिल्कुल कवर कराते हुए साथ में चलेंगे। हाँ, पाई की, पाई के फॉर्मेट को डिग्री के फॉर्मेट में कैसे कंपेयर करते हैं वो आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, पाई इज इक्वल टू क्या होता है, 180 डिग्री। हाँ, अभी आप उसमें मत जाना, पाई को बाईस बटे सात भी लिखते हैं, हाँ बाईस बटे सात भी लिखते हैं, हाँ, और इसका ऐसे वन पॉइंट करके कुछ लिखते हैं ना, वो उसमें आपको नहीं जाना है। चलिए अभी ये समझिए कि pi is equal to three point करके कुछ लिखते हैं ना, वो आपकी हाँ अलग फंडा है। अभी आप ये याद रखिए कि पाई इज इक्वल टू एक सौ अस्सी होता है, करेक्ट। इसके बाद, इसके बाद मेरे भाई आपको ध्यान क्या देना है, ध्यान ये देना है कि पाई इज इक्वल टू क्या होगा, pi upon two, correct, pi upon three is equal में क्या होगा, पाई अपॉन फोर इक्वल में क्या होगा, पाई अपॉन फाइव इक्वल में क्या होगा, और pi upon six is equal में क्या होगा। तो देखिए टू द पॉइंट आपको याद रखने हैं, पाई इज इक्वल टू क्या होगा, 180 डिग्री, करेक्ट। अभी इसको ऐसे नहीं जाना, टू द पॉइंट आपको याद रखने हैं। हाँ चलिए, पाई अपॉन एक, पाई अपॉन टू, देखिए तो मतलब क्या होगा, पाई की वैल्यू क्या होती है 180। अब जब टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 90, करेक्ट। चलिए तो ऐसा ही होगा। तो टू द पॉइंट आप क्या रखते हैं, ये क्या हो जाएगा आपका 90, हाँ ये आपका क्या हो जाएगा आपका 60 डिग्री, करेक्ट। ये क्या हो जाएगा आपका 45 डिग्री, हाँ ये हो जाएगा आपका, देखिए इसको कैसे लिखेंगे, देखो 180 अपॉन ये जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका थ्री टाइम और हाँ सिक्स टाइम, छत्तीस डिग्री, हाँ छत्तीस डिग्री। ये आपका क्या हो जाएगा 180 अपॉन सिक्स से सब डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा आपका 30 डिग्री। समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। अब आपको टू द पॉइंट याद रखना है कि पाई इज इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री, पाई अपॉन टू कहीं लिखा मिल जाए तो डिग्री फॉर्म में क्या होगा 90 डिग्री, हाँ pi upon three is equal to साठ degree, pi upon four is equal to पैंतालीस degree, pi upon five is equal to छत्तीस degree, pi upon six is equal to thirty degree, correct. ये आपको टू द पॉइंट याद रखने हैं, आपने माइंड में आज के अभी के अभी स्लाइड आपको माइंड में घुस जानी चाहिए, करेक्ट, तभी तो पढ़ने का मजा है ना। चलिए हाँ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, अब तो कर पाएंगे ना। बहुत ही डरावना लग रहा था पर था नहीं, हाँ बहुत डरावना लग रहा था पर था नहीं। देखिए आपको क्या है, साइन, हाँ साइन स्क्वायर थ्री।
नहीं, उसके बाद कुछ मल्टीप्लाई में नहीं दिया गया। चलिए, बहुत ही बेहतरीन ये आपका क्वेश्चन है। हाँ देखिए sine square two pi by three, correct. और पाई अपॉन थ्री को आपको क्या लिखते थे, पीछे देखिए ना, पाई अपॉन थ्री को आपको क्या लिखा, पाई अपॉन थ्री की वैल्यू आपने लिखी साठ डिग्री, करेक्ट, साठ डिग्री। चलिए तो क्या हो जाएगा आपका, टू आपका मल्टीप्लाई में इंटू सेट साठ डिग्री। डायरेक्ट सॉल्व कर दे, चलिए एक बार लिख देते फिर करते हैं सॉल्व। प्लस है तो प्लस कॉस स्क्वायर आपका एज इट इज, हाँ, five into pi upon six, pi upon six, देखिए क्या लिखा था आपने, pi upon six, pi upon six is equal to thirty degree. हाँ चलिए थर्टी डिग्री माइनस माइनस, हाँ चलिए मेरे भाई सॉल्व करते हैं। हाँ माइनस माइनस आपका क्या है, टेन, टेन स्क्वायर थ्री आपका as it is into pi upon four, pi upon four को आपने क्या लिखा था, पैंतालीस, हाँ पैंतालीस डिग्री। देखिए पाई अपॉन फोर को आपने क्या लिखा, पैंतालीस डिग्री लिखा था ना। चलिए क्या हो जाएगा इंटू आपका पैंतालीस। अब आपको भी पता है इसको कैसे सॉल्व करना है, अब तो आप सॉल्व कर सकते हैं ना। तो देखिए साइन स्क्वायर आपका एज इट इज हो जाएगा, हाँ हाँ सिक्स का टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे मतलब साठ का तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ बीस डिग्री, करेक्ट। बेसिक से जा रहे हैं, एक भी स्टेप आपकी स्किप नहीं कर रहे हैं। प्लस है तो प्लस लगा दिया, कॉस स्क्वायर, हाँ ये कितना हो जाएगा आपका डेढ़ सौ डिग्री, करेक्ट। माइनस है तो माइनस आपका टेन स्क्वायर, पैंतालीस का थीटा मल्टीप्लाई कराएंगे कितना आ जाएगा आपका, देखिए पाँच तिया पंद्रह के पाँच, कैरी आपका एक है, चार तिया बारह एक तेरह, एक सौ पैंतीस डिग्री, करेक्ट। चलिए अब आप कैसे इसको किस फॉर्मेट में आपको सॉल्व करना है, देखिए कॉन्सेप्ट कौन सा पढ़ रहे हैं, QUADRANT, बहुत ही सही से ध्यान देना आपको कैसे करना है सॉल्व, करेक्ट। तो देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, 120 साइन स्क्वायर 120, करेक्ट, क्या लिखा है 120। तो कुछ नहीं है, आप इसको 90 से माइनस कीजिए, हाँ 90 से डिवाइड कीजिए, माइनस नहीं, 90 से डिवाइड कीजिए, तो कितने टाइम में जाएगा, 90 एक बार में, करेक्ट। तो क्या हो जाएगा 90, 120 में से 90 आप लेस करेंगे आ जाएगा आपका 30। तो देखो इसका लिखने का फॉर्मेट क्या होता है और कैसे होता है, 90 के एक गुने से 30 अधिक, हाँ 90 के एक गुने से 30 डिग्री अधिक, समझ पाए ना। चलिए तो क्या हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर आपका एज इट इज. ये इसको क्या लिखा आपने, कुछ नहीं, नब्बे से डिवाइड किया आपने, तो क्या हो जाएगा, नाइन्टी के एक गुने से, हाँ नाइन्टी के एक गुने से तीस डिग्री अधिक है, तीस डिग्री अधिक है। बात समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए छोटा छोटा लिखिए, नाइन्टी के एक गुने से तीस डिग्री अधिक है। लिखने की लैंग्वेज आपकी होती है, प्लस है तो प्लस लगा दिया। इसके बाद देखिए क्या है, एक डेढ़ सौ, हाँ कॉस स्क्वायर तो आपका एज इट इज रह जाएगा, कॉस स्क्वायर। इसके बाद देखिए इसको कैसे 90 के फॉर्मेट में कैसे तोड़ेंगे आप, डेढ़ सौ है मेरे भाई, इसको आप 90 से डिवाइड कीजिए तो कितना, वन टाइम में नब्बे, क्या आ जाएगा आपका साठ, करेक्ट। तो क्या हो जाएगा, अब डायरेक्ट आपको बताएंगे ये इसको कैसे ब्रेक करेंगे, नब्बे के नब्बे के एक गुने से प्लस साठ अधिक है, हाँ नब्बे के एक गुने से साठ अधिक है, नब्बे साठ ऐड कीजिए कितना हो जाएगा आपका डेढ़ सौ, करेक्ट। चलिए माइनस माइनस टेन स्क्वायर एक सौ पैंतीस, कैसे फॉर्मेट में ब्रेक करेंगे, नब्बे के नब्बे के एक गुने से पैंतालीस डिग्री अधिक है। ज़्यादा कुछ आपको भटकाएंगे नहीं, केवल आपको एक ही फंडा याद रखना है कि नब्बे के गुने से आप डिवाइड कीजिए, नब्बे से डिवाइड कीजिए, उसके बाद जो आए उस फॉर्मेट में आपको लिखना है, करेक्ट। ज़्यादा आपको नहीं बताएंगे कि इसको आप 180 माइनस करके करो, 100 प्लस नब्बे प्लस करके करो, ज़्यादा कुछ आपको नहीं, डायरेक्ट हम एक ही फंडा बताते हैं कि नब्बे के उसमें फॉर्मेट में तोड़ो, ठीक है। देखिए ये नहीं कि एक बच्चे को कई सारे मेथड आते हैं, डर तो उससे लगता है ना कि एक मेथड पे उसने कितने बार प्रैक्टिस की है, उसने महारत एक मेथड पे कितनी बार हासिल की है, डर तो उससे लगता है भाई, करेक्ट। चलिए तो आपको ऐसा ही बनना है। मैंने आपको क्या बताया था, जब आपका स्क्वायर में हो, हाँ जब रेशियोज आपके स्क्वायर में हो तब आपको माइनस और प्लस का ध्यान नहीं देना है, करेक्ट। चलिए देखिए तो क्या हो जाएगा, साइन, ये देखिए 90 का और मल्टीपल है या इवन, और देखिए किस किस QUADRANT की बात हो रही है। चलिए छोटा सा आप अपना QUADRANT भी बता बनाते जाइए आप यहाँ पे, चलिए यहाँ पे QUADRANT, चलिए देखिए नब्बे के एक गुने से तीस अधिक, मतलब ये आपका सेकंड QUADRANT की बात हो रही है भाई, हाँ क्योंकि नब्बे तो पार कर चुका, नब्बे तो मेरे भाई वो पार कर चुका, हाँ नाइन्टी के एक गुने से नाइन्टी से और अधिक तीस डिग्री, तो क्या हो जाएगा आपका सेकंड QUADRANT में, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है, इसमें आपका टेन पॉजिटिव, इसमें आपके ऑल पॉजिटिव, इसमें आपका कॉट पॉजिटिव कॉस। हाँ चलिए देखिए साइन तो अपने सेकंड QUADRANT में खुद का राजा होता है, हाँ खुद का इसका राज होता है। चलिए।
तो देखिए साइन स्क्वायर, इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन? हाँ देखिए साइन तो अपने उसमें खुद राजा होता है, तो माइनस प्लस का तो पहले फंडा ही नहीं आपको याद रखना है। क्यों हमने पहले बताया, जब आपका स्क्वायर हो तो माइनस प्लस पे आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। चलो इसके बाद 90 का ऑड मल्टीपल है इवन, बस इतना याद रखो। देखिए तो ये 90 का ऑड मल्टीपल है, 90 का ऑड मल्टीपल है तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका साइन अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉस में चेंज होता है, कॉस स्क्वायर तीस डिग्री, समझ पाए। इसके बाद प्लस, ये देखिए स्क्वायर है तो माइनस प्लस का ध्यान नहीं देना है, बार बार आपको रिपीट करा दें, स्क्वायर है तो माइनस प्लस का आपको ध्यान नहीं देना है, ये देखना है कि 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन। तो देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है तो ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा साइन स्क्वायर साठ डिग्री, करेक्ट, माइनस से माइनस लगा दिया, स्क्वायर है माइनस प्लस का ध्यान नहीं देना है, करेक्ट। अब आपको QUADRANT को ध्यान ही नहीं देना है, QUADRANT को ध्यान नहीं देना है कब, जब आपके रेशियो स्क्वायर में हो। 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, कितना इतना केवल आपको देखना है। तो देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है तो 10 किसमें कन्वर्ट हो जाएगा अपने कॉम्प्लीमेंट्री कॉट स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या है आपकी 45, 45 डिग्री। बस आपको क्या करना है, बच्चा बच्चा भी जानता है यहाँ पे, तो बस वैल्यू रख दीजिए। कॉस 30 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर आपको करना है, प्लस साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू और इसका माइनस कॉट पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है, वन, और वन का स्क्वायर करना है। चलिए आगे आप इसको सॉल्व कीजिए, क्या हो जाएगा, देखिए रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका थ्री अपॉन टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री, टू का square four minus one, correct. तो देखिए क्या हो जाएगा आपका, चलो इसको ऐड कर लो, चलो एक बार कर देते हैं बेसिक से, क्या दिक्कत है। चलो तो क्या हो जाएगा, इसके नीचे भी आपका वन हो जाएगा, एलसीएम कितना आ जाएगा आपका फोर, इसके बाद three plus three, three plus three, यहाँ पे आपका एलसीएम फोर बनाने के लिए फोर का इंटू कराएँगे, उसी का फोर का ऊपर वाले से इंटू कराएँगे, करेक्ट। मेथड सॉल्व करना आता ही होगा ना एक ऐसी इक्वेशन का। तो देखिए माइनस का फोर, तीन तीन छः, छः में से चार गया आपका क्या बचा टू, हाँ यहाँ से आपका बचा टू अपॉन फोर, ये कट के कितना आ जाएगा one by two, one by two जो कि आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा one by two. Answer number कौन सा, ए, जो कि आपका करेक्ट है, है ना भाई। और अब आप जब स्पीड मेंटेन मेंटेन कर लेंगे तब पता है ये क्वेश्चन आपका केवल और केवल मेरे दो भाई दो लाइनों का होता है। मैं अगर होता हाँ तो पता है कैसे सॉल्व करता है, इसको तो पहले मैं वहीं से देख लेता, हाँ इसके बाद ये स्टेप स्किप हो जाती, डायरेक्ट आपकी वैल्यू ये लिखता मैं, उसके बाद ये स्टेप लिखता, डायरेक्ट आपका आंसर सीधा एक बार आंसर। कुछ नहीं, अभी बेसिक से समझ रहे हैं ना, टाइम लेके समझ लें, इसके बाद तो एक्यूरेसी आनी ही आनी है।
चलिए, वो आपके प्रैक्टिस पे आएगी, ये आपको याद रखना है। चलते हैं एट नंबर, देखिए आपसे क्या कह रहा है। Find the value of sine seven pi by four into sine pi by four into sine three pi by four, हाँ, into sine five pi by four. चलिए एक ही बार लिखते हैं, अब देखिए आप कैसे करेंगे। क्या है आपका sine, sine seven into pi by four की वैल्यू क्या होती थी आपकी पैंतालीस, हाँ पैंतालीस होती थी इंटू, इसके बाद क्या है sine, sine pi by four मतलब पैंतालीस, करेक्ट, इंटू क्या है sine, sine three into pi by four mean पैंतालीस, करेक्ट पैंतालीस। और इसके बाद और क्या है आपका, हाँ मेरे भाई चलिए, और क्या है आपका, यहाँ तक तो लिख चुके हैं। इसके बाद इंटू, इंटू है आपका साइन, हाँ साइन फाइव इंटू पैंतालीस, करेक्ट। चलिए समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद साइन आपका एज it is, पैंतालीस का सेवन बार मल्टीप्लाई कराएंगे क्या आ जाएगा, देखिए सात पंद्रह पैंतीस, कैरी आपका सात, करेक्ट। इसका भाई इंटू भी कराना है, सात आपको छोड़ना नहीं है। जैसे कि ये आपका लिखा है ना, देखिए ये सेवन पाई बाई फोर, तो यहाँ से केवल आपने पाई बाई फोर की वैल्यू तो निकाली है, कितनी होती है, जो कि आपकी पैंतालीस होती है। तो ये मत समझ लेना कि सेवन की भी वैल्यू यहीं पे इसमें ऐड हो गई, नहीं, सेवन तो आपका मल्टीप्लाई में है, जो कि आपका पैंतालीस से मल्टीप्लाई होगा तब आपकी फाइनल वैल्यू निकल के आएगी, तब आपकी फाइनल वैल्यू निकल के आएगी। इस फॉर्मेट में सॉल्व करना आप, वरना आपका रॉन्ग हो जाएगा। चलिए इसको सॉल्व कर रहे हैं ना, हाँ अब इसको सॉल्व कर रहे हैं, समझ पे आए तो उसको छोड़ना नहीं है। चलिए सात पन्ना पैंतीस के बाद कैरी आपका थ्री, सात चौक अट्ठाईस और तीन कितना हो जाएगा आपका इकतीस, तीन सौ पंद्रह डिग्री। हाँ चलिए साइन पैंतालीस लिख लेते हैं, इसके बाद वैल्यू रखेंगे, इंटू, इंटू आपका पैंतालीस का थ्री बार मल्टीप्लाई कराना है, साइन तो आपका आ जाएगा एज it is, तीन पचे पंद्रह, एक चार तीन बारह, एक तेरह, एक सौ पैंतीस। इसके बाद साइन, साइन का फाइव टाइम मल्टीप्लाई, हाँ ये फाइव है आपका, फाइव था, पचम पच्चीस, टू आपका कैरी, इसके बाद चार पंचे बीस, दो बाईस। समझ पाया ना किस कैसे कर रहे हैं, इसीलिए आपको सारा कुछ बताते हुए चल रहे हैं। इसके बाद, इसके बाद देखिए is equal to, इसको कैसे तोड़ेंगे, देखिए साइन। फिर से एक बार बता दे रहे हैं, इसके बाद आपको नहीं बताएँगे, डायरेक्ट आपको सॉल्व कराएँगे। तो देखिए कुछ नहीं, मैं एक बात बता दूं, केवल 90 के फॉर्मेट में इसको ब्रेक कीजिए, 90 के फॉर्मेट में इसको ब्रेक कीजिए, 90 से डिवाइड कीजिए कितना, नौ को नौ, दो अठारह, नौ तीन सत्ताईस, ठीक है, नौ चौक छत्तीस, चार जो कि आपका थ्री सिक्सटी ज़्यादा हो रहा है। तो देखिए थ्री बार में आप करेंगे कितना आ जाएगा, 270 डिग्री, करेक्ट। अब इससे आपको क्या करना है, लेस, हाँ इससे आपको करना है लेस, तो आ जाएगा आपका 45 डिग्री। लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, फॉर्मेट ये होता है नब्बे के, नब्बे के तीन गुने से, नब्बे के तीन गुने से 45 डिग्री अधिक है। नब्बे के, हाँ नब्बे के तीन गुने से 45 डिग्री अधिक है, ये लिखने का इसका सीक्वेंस का सीरीज होती है। चलिए तो देखिए नब्बे के, हाँ हाँ नब्बे के तीन गुने से 45 डिग्री अधिक है। इसके बाद साइन 45 तो आपका एज इट इज रह जाएगा, समझ पाए ना। इंटू, इंटू देखिए साइन 135 को किस फॉर्मेट में आप ब्रेक करेंगे, नब्बे के, हाँ नब्बे के एक गुने से 45 डिग्री अधिक है, समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद देखिए साइन, साइन 225 डिग्री को कैसे, नब्बे के दो गुने से, हाँ नब्बे के दो गुने से कितना हो गया 180, हाँ और ये नब्बे के दो गुने से 45 डिग्री अधिक है, समझ पाया ना, बहुत ही बेहतरीन। अब कुछ नहीं, इसको सॉल्व कीजिए आप। तो देखिए हाँ किस QUADRANT की बात हो रही है, देखिए QUADRANT भी बना लीजिए यहाँ पे, इसमें आपके ऑल पॉजिटिव, इसमें आपका साइन पॉजिटिव, इसमें आपका टेन पॉजिटिव और फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस पॉजिटिव, समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो देखिए नब्बे के तीन गुने से 45 डिग्री अधिक, मतलब थर्ड QUADRANT में तो था ही, ये आपको रिप्रेजेंट करता है किस QUADRANT में है, तो थर्ड QUADRANT में तो वैल्यू है, पर थर्ड QUADRANT से भी ज़्यादा, हाँ अभी तो ये यहाँ पे है, पर थर्ड QUADRANT से भी ज़्यादा कहाँ आ गया, फोर्थ QUADRANT में, करेक्ट। तो फोर्थ QUADRANT में आपका कॉस पॉजिटिव होता है, तो साइन क्या करेगा वहाँ पे, निगेटिव रहेगा। हाँ चलिए तो हो जाएगा माइनस, माइनस का 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो 90 का ऑड मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल में ये अपने कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा कॉस 45 डिग्री, करेक्ट, इंटू साइन 45, साइन 45।
एज इट इज हाँ इसके बाद ये देखिए, नब्बे इंटू वन प्लस पैंतालीस, नब मतलब फ़र्स्ट QUADRANT से भी ज़्यादा, फ़र्स्ट QUADRANT से भी ज़्यादा सेकंड QUADRANT में, और सेकंड QUADRANT में आपका साइन पॉजिटिव होता है तो ऑलरेडी साइन है तो ये पॉजिटिव रहेगा। इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो ये 90 का ऑड मल्टीपल है तो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, अपने कॉम्प्लीमेंट्री में, हाँ कॉस 45 डिग्री। समझ में आई ना बात, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब। और देखिए इसको भी देखते हैं, 90 इंटू वन मतलब सेकंड, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, QUADRANT को, और सेकंड QUADRANT से भी मेरे भाई ज्यादा, कहाँ, अभी तो थर्ड सेकंड QUADRANT में था, पर सेकंड QUADRANT से भी ज्यादा थर्ड QUADRANT में, और थर्ड QUADRANT में आपका ओनली टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, तो साइन क्या करेगा वहां पे, निगेटिव रहेगा ना, तो निगेटिव, करेक्ट, माइनस, माइनस का क्या हो जाएगा, हाँ 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन देखना है तो 90 का ये इवन मल्टीपल है, और इवन मल्टीपल पे नो चेंज अपने कॉम्प्लीमेंट्री में, तो sine as it is sine 45 degree. समझ में आई ना बात, बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद अपनी वैल्यू रख दीजिए। चलिए देखिए माइनस और माइनस का तो भाई इंटू ही होना है सबका, तो माइनस माइनस का इंटू होगा तो क्या हो जाएगी प्लस की वैल्यू, तो माइनस यहाँ से स्किप कर देना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो क्या हो जाएगा आपका, ये देखिए कॉस 45 की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, one by root two into sine पैंतालीस की वैल्यू क्या होगी, one by root two into into cos पैंतालीस की वैल्यू क्या होगी, one by root two into sine पैंतालीस की वैल्यू क्या होगी, वन बाई रूट टू। और मेरे भाई माइनस को क्यों स्किप कर दिया, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी माइनस है और यहाँ पे भी माइनस है, और सबकी वैल्यू का इंटू हो रहा है ना, सब नंबर आपस में इंटू हो रहे हैं, तो माइनस माइनस का इंटू होके वो प्लस का ही बन जाएगा, तो माइनस का फंडा तो खत्म ना। चलिए हाँ, तो फाइनल आप इसको सॉल्व करेंगे तो न्यूमरेटर में तो आपका वन ही आएगा, upon root two root two root two root two four time, ये बन जाएगा root two root two one, ये बन जाएगा रूट टू रूट टू मतलब वन वैल्यू, तो टू इंटू टू, हाँ ये हो जाएगा आपका, देखिए ये हो जाएगा आपका टू और ये हो जाएगा टू, तो two into two final answer क्या आएगा वन बाई फोर, जो कि आपका करेक्ट आंसर है, one by four option number A जो कि आपका करेक्ट है, आर आर बी जे, ठीक है, बाईस पाँच दो हज़ार उन्नीस, ज़्यादा पुराना क्वेश्चन नहीं है, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब क्वेश्चन। देखिए कितने धुआंधार तरीके से आप सॉल्व कर पा रहे हैं ना, मजा आ रही है ना। इसी स्पीड में भाई चलना है, एक्यूरेसी मेंटेन करना है तो आपको हाँ बैकअप प्रैक्टिस रिवीजन जरूर करना पड़ेगा। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, nine number, nine number, find the value of the following, ये आपकी क्वेश्चन है, करते हैं इसको सॉल्व, करते हैं इसको सॉल्व। तो चलिए मन है ना सॉल्व करने का? चलिए, क्या लिखा है आपका? कॉस स्क्वायर, कॉस स्क्वायर दो सौ सत्तर माइनस फाइव, कॉस स्क्वायर दो सौ सत्तर minus five minus sine square एक सौ अस्सी minus phi, correct, plus sine square pi by two into sine square दो सौ सत्तर माइनस फाइव। ये जो आपका है ना, ये है आपका फाइव। हाँ, ये आपका क्या है? फाइव। समझ पाए ना? बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो क्या होगा, चलिए QUADRANT बना लेते हैं ना। इसमें आपके ऑल पॉजिटिव, इसमें साइन पॉजिटिव, इसमें टेन पॉजिटिव, इसमें कॉस पॉजिटिव। चलिए करते हैं इसको सॉल्व। क्या है कॉस स्क्वायर, जब वैल्यू आपकी स्क्वायर में होती है तो माइनस प्लस का ध्यान ही नहीं देना होता है। हाँ, माइनस प्लस का ध्यान ही नहीं देना होता है। चलिए तो क्या हो जाएगा, बस देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो 270 जो है आपका, 270 जो है आपका 90 का ऑड मल्टीपल है, तो चेंज हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा आपका sine square phi, correct, minus, minus है आपका साइन स्क्वायर 180 माइनस फाइव, स्क्वायर है तो माइनस प्लस का लफड़ा ही नहीं है, करेक्ट। ये देखिए बस 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो 90 का इवन मल्टीपल है और इवन मल्टीपल पे नो चेंज, तो क्या हो जाएगा आपका as it is sine square phi. हाँ मेरे भाई ये फाई है, करेक्ट। इसके बाद देखिए ये दो फंक्शन तो सॉल्व हो गए, इस पे आइए प्लस, तो प्लस लगा दिया। इसके बाद plus sine square pi by two, और पाई बाई टू आपका क्या होता है, हाँ 180 upon two is equal to नब्बे डिग्री। हाँ लिखा था ना, बहुत ही बेहतरीन। तो ये क्या हो जाएगा आपका sine, sine square 90 degree, correct, into, into है आपका साइन स्क्वायर 270 माइनस फाइव, करेक्ट, स्क्वायर है तो माइनस प्लस का लफड़ा ही नहीं। इसके बाद देखिए 90 का ऑड मल्टीपल है या इवन, तो ये 90 का ऑड मल्टीपल है, ऑड मल्टीपल में तो कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज हो जाएगा अपना रेशियो, तो किसमें हो जाएगा आपका कॉस, कॉस स्क्वायर फाइव। समझ में आई ना बात, बहुत ही बेहतरीन। अब इसको करते हैं सॉल्व। देखिए तो साइन स्क्वायर प्लस का और साइन स्क्वायर माइनस का फाइव, हाँ ये आप आपस में कैंसिल हो जाएँगे, बचा क्या आपका, देखिए हाँ बचा क्या आपका केवल sine square 90 into cos square phi into cos square phi. हाँ चलिए देखिए हाँ साइन नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है? वन। वन का करना है आपको स्क्वायर। इंटू आपका क्या है? कॉस कॉस स्क्वायर फाई। तो देखिए वन का स्क्वायर तो मेरे भाई वन ही होगा तो बचा क्या आपके पास? कॉस हाँ कॉस स्क्वायर फाई, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर होगा। आंसर नंबर कौन सा है आपका? कॉस स्क्वायर फाई ए, जो कि आपका करेक्ट है। बात समझ में आई ना? बहुत ही बेहतरीन। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका सिंप्लीफाई करना, ये भी टेन नंबर। बहुत ही बेहतरीन, डरना नहीं है, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। प्यार भरी नज़रों से देखो भाई, आराम से सॉल्व होगा, करेक्ट। चलिए प्यार से देखना है, प्यार।
हेलो।